Hello Friends, इस वीडियो में हम लिएट आप्जेक्ट के बारे में डिस्कस करेंगे जो की काफी important topic है एद इसके बारे में दो तिन वीडियो और मैं बनाओंगा तो Before लिएट आप्जेक्ट के बारे में जानने से पहले उसके साथ जितने मिवी terminology यूज होते हैं मैं उन सारे concept को clear करना चाहता हूं ताकि behind the scene यदि हम date object create करते हैं तो behind the scene क्या होता है वो सारी चीजे हम यहाँ पर समझने के कोशिस करेंगे तो यह concept समझने के साथ ही एक term जो है यूज में आता है constructor तो constructor के बारे में अब भी जानेंगे इस tutorial में कि constructor होता क्या है तो आप सबसे पहली लाइन देख सकते हैं कि इन Java script the constructor property returns to the constructor function for an object तो जब भी हम object create करते हैं तो हमारा जो constructor property है यह Java script की एक property है जो की run होता है जब हम कोई object create करते हैं तो जैसे हम कोई object create करते हैं तो वहाँ पर हमारा constructor property क्या करता है एक constructor function को call करता है यदि जो भी हमने object create किया है जैसे ही हमने जो भी object हम create करेंगे यदि उससे related कोई function अब लेवल है तो उसको भी call करेंगे सिमिलरली आप second line करा सकते हैं the javascript dates मतलब कि javascript में जितने भी dates होते हैं वहाँ पर constructor property action में आता है और वो date function को call करता है यानि कि जैसे ही आप date object बनाते हैं तो वहाँ पर constructor property आता है action में and date function को call करता है चलिए मैं इसको आपको coding के थूरू समझाने कोशिस करता हूं तो suppose किजिए कि मैंने यहां पर date object बना देता हूं यहां पर date object बनाने के लिए मैंने एक variable बना लिया d and यहां पर new keyword आता है और इस तरीके से हम date object बनाते हैं कि मैं यहां पर लोग करा लेता हूं कि दी को मैं यहां पर लोग करा लेता हूं तो आप देखेंगे कि अभी हमने चेक कर लेता है कि क्या return करता है इसने पूरे एक date को अबजेक्ट जैसे हमने इसका object बनाया जैसे ही हमने एक object बनाया इसने पूरे एक date को यहां पर जितना भी आज का date है ब्रावजर में जो भी date by default है उसको इसने return कर लिया ओके तो यह होता है हमारा object जैसे ही हमने अब मैंने आपको बताया था कि यहां पर जो है हमारा constructor property work करता है constructor property work कैसे करता है जैसे हमने object बनाया है इसका तो उसने कि नाम का जो function है जो कि behind the scene java script का जो core module है जो जो कि java script का जो core function है उसमें एक date नाम का function लिखा होगा और उसने जो date नाम का function है और return किया यह ओके तो आइधिंक कि यह आपको समझ में आए होगा कि यदि कोई यह line लिखता है तो उसका मतलब क्या है मैं थोड़े दर के लिए इसको कमेंट कर देता हूं और आगे हम समझते हैं तो यहां पर एक टर्म आती है कि constructor function क्या होता है दो तरह के function होता है factory function and constructor function क्या होता है कि जब भी हम कोई function बनाते है सबसे पहले देख लेदें constructor function क्या होता है तो JavaScript में अगर हम typing का बात करें कि JavaScript में जो naming convention हो कैसे होता है तो दो तरीके से naming convention होता है एक होता है camera casing दूसरा होता है pascal तो pascal में क्या rule है camera casing में होता है कि पहला word हमेशा small होगा उसके बाद जितने भी word होंगे उनका पहला जो letter हो capital में होगा बर जो pascal है उसमें क्या होता है कि पहला letter हमेशा capital होगा एड़ इसके बाद भी यदि कोई letter आता है तो वह भी capital होगा यह होता है हमर पासकल तो जब भी हम constructor function बनाते हैं तो हम यूज करते हैं हमेशा पासकल naming convention को ओके तो आप यह याद रखें कि JavaScript में जब भी हम कोई इसके बनाते हैं तो हम यूज करते हैं पासकल naming convention को ओके तो यहाँ पर आप देखो कि जैसे ही एक अब्जेक्ट बना यहाँ पर मैं अभी इसको कमेंट कर देता हूं एंड एक दूसरा अब्जेक्ट बना कर देखते हैं यहाँ पर सपोर्ज मैंने डेट लिखेंगे तो वह मिस्मैच करेगा चुकि इन विल्ट हमारा डेट फंक्शन एक बना होता है तो मैंने डेट नाम का फंक्शन बनाया और मैंने यहाँ पर एक फुर्पर्टी असाइन कर दी डिस डॉट एंड इस डॉट यहाँ पर मैं नेम देता हूं नेम इसकल टू फंक्रज ओके अब इसक एक ओबजेक्ट को बनाया टू कि जैसे हमने इस अबजेक्ट को बनाया तो यह एक ऑबजेक्ट बना देगा लिए नमकाृत reducing को मतलब है है कि ये डे श्राग का एक object बन चुका है हमारा अब ये डेट श्राग च्या करेगा यहां पर रोल आता है हमारा जो एक सब्सक्राइब लूपकर पर्टिक समें चेक करेगा कि यह जो ओब्जेक्ट बनाया है इस नाम से कहीं पर कोई यहाँ पर मैंने आपको दिखाया था कि यह जो डिस है इस हमेशा रिफर्जेंट करता है यह ब्लॉक अब जेक्ट पर प्पर्फॉर्म कर रहा हो तो अभी यहाँ पर कोई भी अब्जेक्ट का हमने नाम एसाइन नहीं किया है तो यहाँ पर एक empty object है जिसकी property है name and उसका value है फॉंकश अगर generally हम देखें हैं तो हम इस तरीके से object को initialize करते हैं x and यहाँ पर यह हो गया suppose यहाँ पर name नाम की property है name and इसका value मैंने देती है यहाँ फॉंकश तो इस तरीके से हमारे एक general object होता है मैं इसको comment कर देता हूं and यहाँ पर मैं x को console कर लेता है console.log and यहाँ पर हम x को console कर लेता है okay save किया and यहाँ पर control effect करेंगे तो आप देखोगी कि यह एक object को return किया है और object में एक property है name नाम की and name जो है पंकज है okay तो similarly अब क्या होगा कि यह ऐसा नहीं है कि यदि अब मुझे इसको gate करना है तो ऐसा नहीं कि से हम यहाँ से gate भी कर सकते हैं इसके हम value भी change कर सकते हैं वह अभी हम देखेंगे तो simply मुझे name जालना है तो यहाँ पर just name लिखेंगे तो यहाँ पर हमारा यह तो यहाँ पर चंदर आ गया ओके तो अब हम आते हैं अपने function पर इसको मैं comment कर देता हूं कि तो आप देख सकते हो कि इसने किस तरीके से इसको access किया है यह वादा यदि हम यह कोई अपना direct object बनाते हैं तो बटम यदि constructor function को यूज करके बनाते हैं तो कैसे करें तो simply इसको मैं अटा देता हूं अब यह जो दिस है यह दिस अभी ब्लैंक है ओके यह तब तक इसका कोई भी object define नहीं है empty object है बट जैसे ही हम यहाँ पर इस तरीके से new keyword करके देट्स को बनाते हैं एंड यह जो डेट्स का नाम है यह match करता इसको तो इस नाम से एक object बन जाता है एंड दिस के जगह पर यहाँ पर जो डेट्स है वह यहाँ पर आ जाएगा तो जस्ट हम इसको लॉग करकर देख लेता है कि हमारे पास क्या value आती है सब्सक्राइब कर लेंगे एंड यहाँ पर हमने इसको डी को लॉग कर दिया और यहाँ पर हम इसको चेक कर लेता है तो आप देख सकते हो कि इसने क्या किया है यहाँ पर जैसे ही हम कोई object को बनाते हैं object करते हैं तो हमारा इस नाम से कोई function अबलेबल है क्या constructor function तो उसको यह function मिल गया एंड उसको इसने पास कर दिया यहाँ पर जैसे हमने क्रेट किया तो यहाँ पर दीस के जगह पर जो हमने object क्रेट किया था ओब्जेक्ट का value यहाँ पर आ गया जैसे कि पहले एक जांपर मैंने दिखाया था कि किस तरीके से हम object का नाम dot property का नाम लिख करके उसके value को get करते थे set कर देते उसे तरीके से वही method यहाँ पर भी apply हुआ है कि यह जो date है बस इसमें क्या होता है कि इस नाम से करते हैं तो यह dynamic हो जाता है हम चाहें तो इसका और भी कितने सारे value बना सकते हैं यह जैसे कि यहाँ पर भी कर दिया यहाँ पर मैं डी की जिगा इसको मैं कुछ और बना दो डीडी कर देता हूं तो आप देखोगे कि यह दोनों चल जाएंगा एंड जिसको हम reference कर लेते हैं तो आप देख सकते हो कि दोनों हमारा बिल्कुल सही चल रहा है तो फायदा इससे यह होता है कि यह code जो लिखते हैं उसको multiple time कहीं भी कॉल करके यूज कर सकते हैं बट यदि हम डैरेक्ट सिफ पहले वाले में था सब्जेक्ट बनाते हैं तो उसमें काफी दिक्रत आती है उसे multiple time यूज नहीं कर सकते हैं तो इस तरीके से हम हमारा जो date function है यूज होता है तो में जो date हमारा था यह अगर हम इस तरीके से किसी चीज को कॉल करते हैं तो behind the scene क्या होता होगा कि एक date नाम का function होगा और जावाइसके प्रेम हमारे पास एंड इस तरीके से उसकी property होगी जो की property वगारा भी हम बाद में वाले tutorial में देखेंगे कि हमें सिर्फ date object से किस तरीके से हम minute को get करते हैं second को get करते हैं और किस तरीके से set भी करते हैं जैसे कि मैंने आपको बताया था कि object में हम get भी करते ह हैं and set भी कर सकते हैं चंदर का example देखर के तो behind the scene क्या होता है यह object create होगे हमारा इसको just log करेंगे तो हमें पस एक object आ जाएगा बट जो JavaScript का यहां पर date function है इस तरीके का एक यह जो है हमारा date नम का function assign हुआ होगा behind the scene JavaScript की जो main coding है उसमें date नम का function होगा कहीं न कहीं and वो हमें यह वाली जो भी अभी हमारा पास result आ रहा है वो return कर रहा होगा console.log करेंगे और चेक कर लेता है इसको हमने refresh कर लिया ओके हमने क्या क्या है तो हमने यहां पर इसको डिफाइन किया इसलिए इसी को ले रहा है इसको अटा देता है and यहां पर हम इसको चेक कर लेता है तो अब देख सकते हो कि यह जो by default हमारा date object होता है जो कि behind the scene define होता है जैसे कि अभी आपने देखा थे कि मैंने इसको define किया था date को यहां कर तो javascript की priority यह होती है कि यह हमेशा जो local variable है उसको इसको के हवाले से देखें तो जो इसको इसको में मिल रहा था यह वहां पर देख कर रहा है और यह यहां पर अब्जेक्ट बनाते हैं तो अब्जेक्ट बनाने के बाद में उसके behind the scene क्या working है क्या process है वो सारी चीज़े आपको साहथ समझ में आया होगा यदि समझ में आया है तो लाइक ठोकिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मिलते हैं next tutorial में thank you दूस्तों